अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग। SafeCity के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान ताहिरा अली।
और मैं हूं ज़ुबैर शारिक।
ज़ुबैर, कैसे हैं आप?
मैं ठीक ठाक, आप कैसी हैं ताहिरा? ठीक हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह। और आप सब लोग कैसे हैं? कैसे आपके दिन गुजर रहे हैं? आपकी रूटीन कैसी जा रही है? अच्छा, मुझे आज मेरे दिल चाह रहा है कुछ और कुछ अच्छी अच्छी बातें डिस्कस करने का।
हम्म।
जैसे अक्सर और बेशतर हम देखते हैं, आप सबके साथ भी ये एक्सपीरियंस हुआ होगा कि कहीं ना कहीं स्पेशली इन दिनों में, गर्मी का मौसम है ना, इन दिनों में भी अक्सर ऐसा हो जाता है कि हम बात जब गुफ्तगू कर रहे होते हैं किसी से, तो कभी कभार शायद ऐसा होता है कि हम अपनी बात मनवाने के लिए या फिर शायद हमें कोई आर्ग्यूमेंट नहीं आ रहे होते, हमारी आवाज़ बुलंद हो जाती है। कभी आपके साथ कुछ ऐसा हुआ है?
मतलब हमारे पास हमारे पास अच्छे दलाइल नहीं होते।
अच्छे दलाइल नहीं होते अक्सर बेशतर।
अच्छा, अक्सर ऐसा होता है।
मेरे साथ बहुत दफ़ा ऐसा हुआ है, तो आज मैंने सोचा कि अपने ऑडियो अपने नाज़रीन से ये वाली बात ज़रूर शेयर करूं। आपके साथ भी ये होता होगा कि हमारे पास दलाइल की कमी होती है तो हम अपनी आवाज़ को अक्सर बुलंद कर लेते हैं। ये आवाज़ बुलंद करने का पर्पज़ ये होता है कि हम दूसरे को ये बताएं कि मैं जो बात कह रहा हूँ वो सही कह रहा हूँ। तो आपके साथ भी ऐसा होता है?
हम्म। अक्सर होता है मेरे साथ भी ऐसा, बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं।
तो ये हाँ बिल्कुल, ये वैसे बहुत ही गलत फ़ेल है कि आप बजाय इसके कि आप अच्छे दलील दें, अच्छे आपके पास दलाइल हों, आर्ग्यूमेंट्स हों कि अगला आपकी बात को अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करे और अगर वो गलती पे है तो फिर वो आपकी बात सुन के अच्छा वो वाला काम अडॉप्ट कर ले, अपनी गलती को एक्सेप्ट कर ले। तो इस हवाले से आज मौलाना रूमी का एक कौल, उनका जो एक बड़ी खूबसूरत कोटेशन है वो भी हम प्रोग्राम में शेयर करेंगे आपसे कि अपनी आवाज़ की बजाय अपने दलाइल को बुलंद करो, बुलंद ज़रूर करो लेकिन आर्ग्यूमेंट्स को।
हम्म, बहुत खूबसूरत बात। आर्गूमेंट्स को बुलंद करो, आवाज़ को बुलंद ना करो, क्योंकि आवाज़ बुलंद करने से शायद आपको ये लगता है कि आपकी बात मानी जाएगी, लेकिन आपकी सराउंडिंग में जो लोग होते हैं वो ये समझ जाते हैं कि अब इसके पास अच्छे आर्गूमेंट्स नहीं हैं, ये कन्विंस नहीं कर सकता या कर सकती, तो इसने शायद अपनी आवाज़ बुलंद कर ली है।
बिल्कुल।
ताहिरा, आपने बिल्कुल ठीक कहा।
और फिर वो फिर और फिर ये होता है कि वो बंदा अच्छे अखलाक का मुजाहरा करते हुए खामोश हो जाता है कि भाई इसके पास चूँकि वही बात कि अब दलाइल ख़त्म हो गए हैं और ये सिर्फ अपनी आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं, तो इस मकाम पे अच्छेपन का मुजाहरा वो शख्स कर रहा है खामोशी इख्तियार करके।
बिल्कुल।
तो ये आपके लिए एक सबक है, इसको सीखिए। अगर आ हम सब में से जो भी इस किस्म की अक्सर गलतियाँ हम कर जाते हैं, इंसान हैं, गलतियाँ होती हैं, तो गलतियों से सीखना चाहिए और जो अच्छी बात कहीं से भी आपको मिले उसको सुने, उसको अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट ज़रूर करें।
हम्म। बेशक।
इसी बात पर चलते हैं अपने पहले सेगमेंट की तरफ, आज के अखबारात से। ज़ुबैर, आपके पास कौन सी पहली खबर है जो आप हमारे नाज़रीन से आज शेयर करेंगे?
जी, पहली खबर ये है, पहली खबर हमारे पास मौसम के हवाले से है कि मौसम का जो ज़ोर है, जो मौसम ने गर्मी की शिद्दत बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, डे डे बाय डे गर्मी बढ़ती जा रही है, तो इसी हवाले से पंजाब में गर्मी का ज़ोर बरकरार है, बारिश का इम्कान कोई नहीं है। और लाहौर में इस वक्त जो दर्जा हरारत है वो 28 डिग्री से लेकर 42 डिग्री तक जाने का आज के दिन इम्कान है।
यानी 28 से 42 डिग्री तक टेम्परेचर जो है वो जाएगा और अच्छा खासा टेम्परेचर है,
महकमा बयालीस, हाँ अट्ठाईस, बिल्कुल अट्ठाईस से बयालीस डिग्री तक टेम्परेचर जाएगा और ये अच्छा खासा टेम्परेचर है। तो आ, सूरज जो हमारे जनाब मोहतरम सूरज साहब हैं वो हाँ अपने जोबन पे हैं, वो खूब तपिश देंगे लोगों को, तो गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब करें और गैर ज़रूरी सफ़र करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इससे आपको स्किन बर्न हो सकती है, आपकी स्किन ख़राब हो सकती है।
अपने जोबन पे हैं।
इसके साथ साथ मैं ये चीज़ ऐड करता चलूँ ताहिरा कि हमारी जो फलाई फ़िज़ाई आलूदगी है, जिससे हम एयर क्वालिटी इंडेक्स कहते हैं, वो भी आज एक सौ पचासी रिकॉर्ड किया गया है।
और ये भी बड़ा नंबर है, ज़्यादा नंबर है, बिल्कुल।
ये भी टू मच है, ये भी बहुत अनहेल्दी है और इससे बचने के लिए हमें क्या करना है, हम डेली बेसिस पे अपने प्लेटफॉर्म में कहते हैं कि फसलों की बाकियात को आग ना लगाएं, ऐसी कोई चीज़ ना करें जिससे गैर ज़रूरी धुएं का अखराज हो, और यही चीज़ें आपको एयर पॉपुलेशन साफ़ रखने में मदद कर सकती हैं। तो ये थी हमारी आज की पहली खबर। ताहिरा, हमारी दूसरी खबर नाज़रीन से शेयर करें।
आ, दूसरी खबर हम आपसे शेयर करेंगे वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन के हवाले से। जैसे कि आप सब जानते हैं और अभी भी नहीं जानते तो आपको बताते चलें कि सीएम पंजाब, चीफ मिनिस्टर पंजाब है हमारी पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म, वज़ीर आला सॉरी सीएम, और उन्होंने जो Punjab Safe Cities Authority के जब उन्होंने विज़िट किया तो उन्होंने वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन का इफ्तिताह किया। ख़वातीन के लिए एक बहुत ही अच्छा इकदाम कि वो ख़वातीन जो बार बार पुलिस स्टेशन के चक्कर नहीं लगा सकती, घर का माहौल हर किसी का ऐसा नहीं होता कि वो बार बार पुलिस स्टेशन जा सके, तो उनकी इस हैसल को, उनके इन चक्करों को कम करने के लिए ये वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन बनाया गया है कि ख़वातीन के तमाम मसाइल को थ्रू कॉल ही हल किया जाए। और इस हवाले से इसकी बहुत सी सक्सेस स्टोरीज़ रोज़ाना की बुनियाद पे जो कॉल्स मौसूल होती हैं उनको फिर कोशिश ये की जाती है वहाँ पे मौजूद जो हमारी फ़ीमेल ऑफिसर्स हैं कि उनको मुकम्मल किया जा सके, जो भी ख़ातून का मसला है उसको मुकम्मल तौर पर हल किया जा सके। तो यहाँ पे एक कॉल मौसूल हुई थी जी बदफेली के हवाले से, और उस पर वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन ने मुकम्मल अपनी कार्रवाई करते हुए करवाते हुए उस मुलजिम को गिरफ़्तार करवा लिया। इमरजेंसी हेल्पलाइन वन फाइव पर बच्चों से बदफेली करने की इतला मौसूल हुई। मुलजिम और बच्चों के मेडिकल टेस्ट भी करवाए गए, जिसके बाद जब तस्दीक हुई तो फिर कानूनी कार्रवाई हुई, उस मुलजिम को अरेस्ट भी किया गया और जी इंसाफ दिलवाया गया। तो यहाँ पे आपसे यही दरख्वास्त है कि अदारों पे ट्रस्ट कीजिए। ये स्टोरीज़ बताने का मकसद यही होता है कि वाकई ये लोग आपके लिए काम कर रहे हैं, आपके लिए ट्वेंटी फोर बाई सेवन अवेलेबल हैं। आपने करना क्या है, वन फाइव पे कॉल करनी है, सिर्फ टू प्रेस करना है तो आपकी call virtual women police station से कनेक्ट हो जाएगी, मगर गैर ज़रूरी कॉल से आपने इज्तनाब करना है। ज़ुबैर के पास क्या खबर है अगली?
हमारे पास आखिरी खबर ये है, डॉक्टर उस्मान अनवर साहब आईजी पंजाब, जो अक्सर व बेशतर हम देखते हैं, सुनते भी हैं, अपने एम्प्लॉयज़ की फलाह बहबूद के लिए काम करते रहते हैं और अच्छे काम पर वो इनामात भी तकसीम करते हैं, अप्रिशिएट भी करते हैं। तो इसी हवाले से Punjab SafeCity Authority में एक तकरीब का इनकाद किया गया, जिसमें पुलिस कम्युनिकेशन अफसरान जिन्होंने इलेक्ट्रॉनिक डाटा सेल, जहाँ पर हम केस ट्रेस करते हैं, उन्होंने कुछ ऐसे शानदार तरीके से केस ट्रेस किए जिसमें पुलिस की उनको मदद फराहम, उनकी वजह से वर्चुअल पेट्रोलिंग अफसरान की वजह से पुलिस को मदद फराहम हुई और केस जो उन्होंने ट्रेस किया उस केस ट्रेस करने की वजह से उनको अप्रिसिएशन के तौर पे आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब ने इनामात तकसीम किए, असनाद उनको तकसीम की, सर्टिफिकेट्स दिए और इसके साथ साथ कैश प्राइज़ भी उनको मिला।
सर्टिफिकेट भी दी और कैश प्राइस भी दिया।
और आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का ये कहना था कि कैश प्राइज़ और सर्टिफिकेट जो उन्होंने काम किए हैं वो इसका नेमो बदल नहीं है, ये सिर्फ़ और सिर्फ हमारे ऑफिसर की हौसला अफजाई करने के लिए ये चीज़ें दी जाती हैं। जो उन्होंने काम किया है वो इससे बहुत बड़ा है।
बिल्कुल।
तो डॉक्टर उस्मान अनवर इस तरह के काम करते रहते हैं और अपने जो सब ऑर्डिनेट्स होते हैं उनको अप्रिशिएट करते रहते हैं और ये सिलसिला जारी रखने की भरपूर कोशिश करते हैं कि महकमे जारी रहे कि महकमे में एक फ्री एंड फेयर निज़ाम लाया जाए, जिससे अगर कोई गलती करे तो उस गलती का जायज़ा लेते हुए उस के हवाले से सज़ा जज़ा का फ़ैसला किया जाए और अगर कोई अच्छा काम करे तो उसको अप्रिशिएट भी किया जाए।
और हमारी दुआ भी है कि सिलसिला जारी रहे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ताहिरा, हमारी अगली खबर क्या है?
आगे जी हम शेयर करेंगे पंजाब SafeCities Authority के काम के हवाले से बात हो रही है तो आपसे शेयर करते चलें कि कल गुज़िश्ता चौबीस घंटे में Punjab Safe Cities Authority की क्या कारकर्दगी रिपोर्ट रही। इमरजेंसी हेल्पलाइन वन फाइव पर अड़सठ हज़ार एक सौ छत्तीस कॉल्स मौसूल हुई, जिनमें पाँच हज़ार चार सौ चालीस कॉल्स पर शहरियों को मुख्तलिफ केसेस में पुलिस की मदद फराहम की गई और गैर ज़रूरी कॉल्स की तादाद अभी भी जारी है। गैर ज़रूरी कॉल्स आप लोग करते हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वन फाइव चूँकि एक इमरजेंसी हेल्पलाइन है, इसको इमरजेंसी की सूरत में इस्तेमाल करें। इमरजेंसी क्या हो सकती है, कोई भी ना खुशगवार खुशगवार वाक़या रोनुमा हो जाता है, आपके साथ कोई हादसा हो जाता है तो आप पुलिस से, ट्रैफिक से रिलेटेड कोई आपको रेस्क्यू की हेल्प चाहिए, फायर ब्रिगेड की हेल्प चाहिए, ट्रैफिक से कोई भी इस, इस किस्म की जो इमरजेंसी है इस हवाले से आप हमें कॉल करें। गैर ज़रूरी खुदारा कॉल ना किया करें। इसी के साथ साथ जो हमारे वर्चुअल पेट्रोलिंग ऑफिसर्स हैं ट्वेंटी फोर बाई सेवन कड़ी नज़र रखे हुए हैं कैमरास के थ्रू हर तरह की सस्पिशियस या मशकूक सरगर्मी को देखते हैं। तो कल एक हज़ार तैंतालीस मशकूक सरगर्मियों की निशानदही की गई। इसके साथ साथ PunjabPolice और पंजाब SafeCities Authority की विमेन सेफ्टी ऐप, इसके ज़रिए से पंद्रह ख़वातीन को असिस्टेंट प्रोवाइड की गई, उनको मदद फराहम की गई, जो भी उनको जो भी उनकी क्यूरी थी उसको रिजॉल्व किया गया। जैसे ज़ुबैर बता रहे थे, इलेक्ट्रॉनिक डाटा एनालिसिस सेंटर जो कि वीडियो एविडेंस प्रोवाइड करते हैं, कल गुज़िश्ता चौबीस घंटे में उन्नीस केसेस में पुलिस को उस हवाले से एविडेंस फराहम किए गए। फिर हम बात करते हैं क्राइम स्टॉपर सर्विस के हवाले से। ज़ुबैर, हमारे नाज़रीन को बताएं कि सर्विस क्या है, किस तरह से यहाँ इसके ज़रिए से आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं।
Crime stopper service Punjab safe cities authority का बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है। PunjabPolice के तआवुन से सीएम पंजाब की हदायत पर क्राइम स्टॉपर सर्विस एक बेहतरीन इनिशिएटिव है। इस सर्विस के अंदर आप अपने आइडेंटिटी को डिस्क्लोज़ किए बगैर आप PunjabPolice तक वर्चुअल पेट्रोलिंग अफसरान तक, पुलिस कम्युनिकेशन अफसरान तक अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं। और ये इन्फॉर्मेशन वो वाली होगी जिसमें कोई आ, आपको एमरजेंसी नहीं है। एमरजेंसी के लिए आपने वन फाइव बटन ही प्रेस करना है, वन फाइव ही डायल करना है।
बिल्कुल।
इसमें इस तरह के केसेस जिस तरह बिजली चोरी है, पानी चोरी है, गैस चोरी है, मंशियात के मामलात हैं, ड्रग्स जिसे हम कहते हैं, उसके साथ साथ हरासमेंट के वाक़यात हैं, पतंगबाजी कर रहे हैं, जुआ होता हुआ देख रहे हैं, तो आपने क्राइम स्टॉपर नंबर्स पे इतला करनी है।
कहीं आप पतंगबाजी को होता हुआ देखें।
और ये नंबर है zero double three safe city zero double three seven two double three two four eight nine. और इसके साथ साथ आपने W W W dot P S C A dot G O P dot P K या Punjab Safe Cities Authority की वेबसाइट है, इस वेबसाइट पे जाकर क्राइम स्टॉपर्स के पोर्टल पे आप वीडियो एविडेंस और पिक्चर्स भी शेयर कर सकते हैं। और याद रहे, एक दफ़ा फिर बता दूं कि हमारा जो नंबर है क्राइम स्टॉपर्स का zero double three seven two double three two four eight nine है और आपकी आइडेंटिटी बिल्कुल भी डिस्क्लोज नहीं की जाएगी।
नहीं हो, बिल्कुल।
और इसके साथ हवाले से फिर हमारी जो अगली खबर है वो आ, शहरियों के लिए खुशखबरी है, पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से है कि पेट्रोलियम मसनूआत में पंद्रह रुपये उनतीस पैसे फ़ी लीटर कमी की गई है।
पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से है, बिल्कुल।
ये ये अच्छा खासा अच्छी अच्छी खासी ये न्यूज़ है, बहुत ही अच्छी आ, उन लोगों के लिए जो कि मज़दूर तबका है और जिनका जो दिन के उनका तीन वक्त की रोटी जिनको पूरी नहीं होती, कहीं ना कहीं मैं समझता हूँ थोड़ा बहुत ताहिरा उनके लिए रिलीफ है और ये अच्छी बात है गवर्नमेंट की तरफ से।
ये अच्छा खासा वैसे कमी है और ये बड़ी अच्छी न्यूज़ है, बिल्कुल। और फिर जो लोग ट्रैवल करते हैं, आउटसाइड रहते हैं, जैसे आपको पता है कि लाहौर में बहुत से ज़्यादा, मेरा ख्याल है लाहौर वो शहर है जिसमें ज़्यादा बड़ी तादाद आउटसाइडर्स की है, बहुत दूसरे शहरों से।
आउटसाइडर्स की है।
और SafeCity में भी आप देखें, SafeCity में भी लोग यहाँ पे, बिल्कुल।
और हर फ्राइडे को और हर हाँ हर फ्राइडे को लोग एक शहर से दूसरे शहर ट्रैवल करते हैं अपने घर जाने के लिए, फिर संडे नाइट या मंडे की अर्ली अर्ली वो वापस अपने घरों से निकलते हैं।
मंडे मॉर्निंग में, बिल्कुल।
और मैं बताता चलूँ कि अब ये पंद्रह रुपये उनतालीस पैसे फ़ी लीटर कमी के बाद पेट्रोल की जो नई कीमत है वो दो सौ तिहत्तर रुपये दस पैसे मुकर्रर की गई है। ताहिरा, हमारी अगली खबर क्या है?
आगे आप अपने सेगमेंट के इख्तिताम पे हम बात करते हैं हमेशा से इसराइली हमलों के हमलों के हवाले से। गुज़िश्ता चौबीस घंटे में बयासी फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं और दुनिया भर में बहुत सी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं दुनिया की, उसके स्टूडेंट्स जगह जगह आपको प्रोटेस्ट करते हुए नज़र आ रहे हैं, अपनी आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं। आप मैं हमेशा ये बात करती हूँ कि आप भी जो कर सकते हैं मैक्सिमम अपनी आवाज़ को बुलंद ज़रूर कीजिए। यहाँ बैठ के अपने घर में जो आप कर सकते हैं, बहुत सी ऐसी निजी कंपनियां हैं जो वहाँ पर डोनेशन भी पहुँचा रही हैं, उनमें आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो जिस जिस हद तक आप लोग मदद कर सकते हैं वो आप अपना रोल प्ले कीजिए। और जितने भी हमारे अदारे हैं, इंसाफ के अदारे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि इस मसले का कोई हल निकालिए ताकि इन लोगों को भी एक पुरफ़िज़ा सुकून जो माहौल होता है, एटमॉस्फेयर है, उसमें सांस लेने का मौका मिल सके, जो कि इनका बुनियादी हक है।
मौका मिल सके।
इंसानियत का तकाज़ा है कि हर किसी को किसी की नस्ल, ज़ात, इस सब से इस सबसे बियॉन्ड, यानी ये बात सारी चीज़ें बाद में आती हैं, फ़िरका, मज़हब, नस्ल, इंसानियत सबसे पहले है, बिल्कुल।
मज़हब, नस्ल, ज़ात, फ़िरका बाद में आती है, सबसे पहले इंसानियत आती है। बिल्कुल ठीक।
तो इसका तकाज़ा ये है कि उन सबको इंसाफ मिलना चाहिए और उनका मुल्क है जिसमें रहने का उनको हक है। और ये ये था जी हमारा आज का पहला सेगमेंट। अब लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, आपने रहना है हमारे साथ।
Welcome back नाज़रीन, गुड मॉर्निंग SafeCity में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम ह्यूमन बॉडी के सबसे बड़े ऑर्गन के बारे में डिस्कशन करेंगे। अब आप सोच विचार कर रहे होंगे ह्यूमन बॉडी का सबसे बड़ा ऑर्गन क्या है। मैं ह्यूमन बॉडी का सबसे बड़ा इंटरनल ऑर्गन की बात कर रहा हूँ जो कि liver है। Liver का क्या फंक्शन होता है, liver किस तरह से ठीक रखा जाए, क्या क्या वजूहात होती हैं जो कि hepatitis ए बी की वजह बनती हैं, और क्या क्या ऐसी खुराक या डाइट हमें लेनी चाहिए जिससे हम अपने liver को हेल्दी रख सकें। तो इसी बारे में हमने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है। ये माहिर अमराज जिगर हैं डॉक्टर सलमान काज़मी साहब। आइए इनसे बात करते हैं और इनको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम sir.
Thank you जी, वालेकुम सलाम।
First of all a very warm welcome to our show, और आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला, इसके लिए बहुत शुक्रिया सर।
Thank you.
सर, जैसे अभी इंट्रोडक्शन में हम बात कर रहे थे कि पाकिस्तान मेरा ख्याल है उन ममालिक में शामिल है जिसमें जिगर के मसाइल बहुत ज़्यादा आम हैं। Hepatitis के जो इश्यूज़ हैं, Hepatitis बी और सी, आप देखेंगे बहुत मतलब आसपास आप देखें तो बहुत से आपको मरीज़ नज़र आ जाएंगे जो इसका शिकार हैं। तो इसकी क्या बड़ी कॉज है जो कि हमारे लोगों में ये इतना ज़्यादा आम है?
देखिए जी, दो किस्म के Hepatitis हैं, जो कि एक ए और ई है जो कि पानी से फैलता है और खाने से फैलता है। बी और सी वो है जो कि ब्लड बॉर्न इन्फेक्शन से फैलता है। मतलब आप कोई किसी आ, मतलब दोनों के मोड्स ऑफ ट्रांसमिशन अलग अलग हैं, दोनों को अक्वायर करने का तरीका अलग है, दोनों का बीमारी का ड्यूरेशन अलग है, दोनों के कॉन्सिक्वेंसेस बीमारी के अलग अलग हैं। अगर ए और ई की बात करें, पूरे शहर में रेहड़ियाँ लगी हुई जगह जगह, इनसे गन्ने के रॉ के जूस बेच रहे हैं, फ्रूट्स को वो जूसरों में डाल डाल के पिला रहे हैं, ग्लास नहीं साफ़ इस्तेमाल कर रहे, ऐसे फिक्स ग्लास रखे हुए हैं, डिस्पोजेबल नहीं है। फूड अथॉरिटी प्रैक्टिकली उतना जोर नहीं लगा रही रेहड़ियों पे को चेक करने में जितना शायद बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स को चेक करने में लगा रही है। इस वजह से ये लोग एसओपी नहीं फॉलो कर रहे। और अगर ये यूज्ड अपना एक मरीज़ एक ग्लास में पीता है, उसका थूक वगैरह अंदर लग जाता है, धुलता नहीं वो सही तरह, अगले बंदे को वो उसी ग्लास में पिला देते हैं, तो उसके साथ ही वो Hepatitis ए और ई का वायरस उसके अंदर चला जाता है। ये वायरस मर तब जाएगा खाने की चीज़ों में जब इसको आग पे पकाया जाए।
ठीक है।
ऑब्वियसली जूस को तो आग पे नहीं पकाया जा रहा है, ना ही ऐसी ये जो रॉ है इसको आग पे पकाया जाता है। ये तो ठंडा होता है, बर्फ़ डली होती है, प्लस बर्फ़ का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है बाहर, आपने देखा ही होगा, जो कि बाज़ार की बर्फ़ है, बाज़ारी बर्फ़, और वो डाल डाल के तोड़ तोड़ के वो एक मशीन रखी होती है या टायर में उसको डंडे मार मार के तोड़ के उसको क्रश करके डालते हैं। तो इस सारे से ना सिर्फ गैस्ट्रो की बीमारी, पेट के इन्फेक्शन एक्वायर हो सकते हैं, बल्कि Hepatitis ए और ई भी एक्वायर हो सकता है। ए और ई के एक ड्यूरेशन है अराउंड 21 डेज़ के करीब इंसान की आंखें पीली हो जाती हैं, उल्टियाँ आती हैं, बेतहाशा, उसको जिस्म में जान नहीं रहती, चल नहीं सकता, बिल्कुल गिर जाता है, ड्रिपें लगवानी पड़ती हैं, मगर अराउंड थ्री थ्री वीक्स के बाद रिकवरी शुरू हो जाती है, जॉन्डस उतरने लग जाता है, बंदे का रंग वापस आता है, वो ठीक हो जाता है। अगर ई हो जाए एक हामला औरत को तो वो मर जाती है। Most most of the times 99 के करीब परसेंट मोर्टेलिटी है, बहुत मुश्किल होता है कि बच जाएं। जो ख़ासतौर पे वो जो हॉस्पिटल पहुंच जाती हैं वो नहीं बचती।
अच्छा।
Hepatitis E
Hepatitis E बहुत ज़्यादा हाई मोर्टेलिटी है प्रेग्नेंट औरत के अंदर। अगर किसी को प्रेगनेंसी नहीं, उसका अच्छा चांस है वो ठीक हो जाएगा, रिकवर हो जाएगा। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो ए ई में वैसे भी नौजवान भी जो हैं वो आ, मतलब फौत हो जाते हैं, नहीं बचते। उनमें फुलमिनेंट हेपेटिक फेलियर हो जाता है, इतना बड़ा लिवर को डैमेज होता है कि वो नहीं सर्वाइव कर पाते।
यानी कि इतना ज़्यादा ख़तरनाक है ये।
वैसे यूजुअली ये ट्रीटेबल है और इसके अंदर पेशेंट्स रिकवर कर जाते हैं। कम होता है कि लिवर डैमेज इस लेवल पे जाए कि बंदे का इंसेफेलोपैथी में चला जाए और फिर बचना मुश्किल हो जाए। बी और सी टोटली डिफरेंट है। बी और सी ऐसे है कि जैसे आपको एक ब्लड बॉर्न इन्फेक्शन कहीं से एक्वायर कर लिया है, आपने कहीं किसी ब्यूटी पार्लर पे गए हैं, उसे कहा जी कि वो नाखून छीलो, मुंह छीलो, वो वो उसने कोई औजार इस्तेमाल किए हैं ऐसे कि कहीं से उसके ब्लड निकला है करते हुए, कोई प्रोसीजर खाल को उखाड़ते हुए, और वो बाद में वो इंस्ट्रूमेंट किसी पे यूज़ हुआ हुआ था पहले, उसको स्टरलाइज करने का तो कोई कॉन्सेप्ट नहीं, क्योंकि एक पार्लर तो स्टरलाइज नहीं कर सकता, ये तो हॉस्पिटल में हो सकता है सिर्फ।
कॉन्सेप्ट बिल्कुल,
तो वो आपको तोहफे में उसने आगे से दे दिया है। अब क्योंकि ये आजकल बहुत ज़्यादा एस्थेटिक्स का दौर चल रहा है और लोग बड़े पैसे लगा रहे हैं फेशियल और ये और वो पे, इन चीज़ों पे, उस वजह से मेरा ख्याल है कि Hepatitis सी शायद अब जो लड़कियां हैं ये इस साइड से भी एक्वायर करेंगी, और ऑब्वियसली फ़ौरन नहीं पता लगता बी और सी एक्वायर हो गया, ये इसको सामने आने में कई दफ़ा तो बिल्कुल साइलेंट रहता है, और ये तब पता लगता है जब पेट में पानी भर जाए, खून की उल्टी आ जाए, बंदा बेहोश हो जाए, इस लेवल पे पैर सूज जाएं, जिगर फेलियर में चला जाए।
यानी कि उसकी कंडीशन काफ़ी ख़राब हो जाए।
और अगर उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे अताई डॉक्टर्स हैं शहर में, कोई पचास साठ हज़ार के करीब बैठे हुए हैं, पूरे सूबे में प्रैक्टिस कर रहे हैं, सस्ता इलाज कर रहे हैं। जो बंदा आता है उसको टीका लगा देते हैं फ़ौरन, थोड़ी सी ड्रिप लगाते हैं, वो उठ जाता है, वो कहता है जी दर्द ठीक हो गया। कुछ और ऐसे लोग हैं जो डेली टीका लगवाते हैं घर जाते हुए कि जिसमें में दर्द हो रही, रोज़ाना मोहल्ले के डॉक्टर के पास गए, उसने डेढ़ सौ लिए, टीका भी लगा दिया, घर जाके सो गए आराम से, थकावट ख़त्म हो गई। उस वजह से उनका बेड़ा गर्क हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता। वो Hepatitis बी सी एक्वायर कर सकते हैं। दांतों वाले जो बड़ी तादाद है दांतों के डॉक्टरों की, कई सड़कों पे बैठे आपने देखे हैं, हजाम सड़कों पे बैठे हुए हैं। तो पीछे गवर्नमेंट ने बड़ा जोर लगाया था ये 2017-18 में भी कि हम Hepatitis की एक किट देंगे, हर बंदा जो, जैसे आप हैं, आप कटिंग करवाने जाते हैं, आपके पास अपनी किट होगी, आप बार्बर को जाके ये नहीं कहेंगे कि यार जो तेरे को रुपया ला दे सामान, आप अपनी कैंची अपना उस तरह देंगे, वो आपकी कटिंग करेगा, आपका सामान है, आपका एप्रन होगा, हर दफ़ा आप वही साथ लेके जाएंगे, वही लेके वापस आ जाएंगे। मगर ऐसा हो नहीं सका क्योंकि लोग भी एक तो इतने शऊर नहीं है लोगों में, और प्लस ये कि शायद किसी को परवाह भी नहीं है। लोगों का लीस्ट कंसर्न health है, मतलब अगर आप ओवरऑल एक आम आदमी से ही बात करें तो वो health के बारे में कंसर्न नहीं, वो बाहर गोलगप्पे खाने के बारे में कंसर्न है, वो शाम को आइसक्रीम खाने के बारे में कंसर्न है, मगर वो इससे बस उसे सिर्फ ये है डर के कोई ऐसी बीमारी ना लग जाए जिससे मैं मर जाऊँ।
हम्म
जैसे डेंगू फैला, डेढ़ सौ डेथ्स हो गई दो हज़ार सत्रह में, अठारह में, इस तरह तो शोर मच गया एक हाथ, जिसको बुखार होता था वो भगा अस्पताल, कहता मैं मर तो नहीं जाऊंगा, क्योंकि उसे लगता था कि यार ये डेंगू से मर रहे हैं लोग। काला यरकान की जो मौत है वो इतनी तेज़ी से नहीं नज़र आ रही जो काले यरकान की वजह से हो रही है, Hepatitis बी और सी की वजह से। वार्ड भरे हुए हैं अस्पतालों में, मगर क्योंकि अस्पतालों में तो सेहतमंद आदमी नहीं जाता।
तो डॉक्टर साहब, काला यरकान स्पेसिफिकली सी होता है या बी भी होता है?
काला यरकान बी और सी दोनों को कहते हैं, ये दोनों एक ही तरह एक्वायर होते हैं।
दोनों कहते हैं।
दांत निकलवा लिया, कोई जिस्म पे टैटू बनवा लिया, कोई और ऐसी चीज़, औरतों के कानों में सुराख करा लिए, नाक में सुराख करा लिए, अनारकली से गुजरते हुए उसे कहा सुराख मार दे, उसने सुराख कर दिया बच्ची को, वो पता नहीं लगा Hepatitis सी का वायरस उसके अंदर चला गया।
बाद में नहीं क्लियर हो सका। कुछ लोग, बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनमें ये वायरस खुद ही क्लियर हो जाता है, मगर जिनमें नहीं होता उनमें क्रॉनिक लिवर डिजीज़ कर देता है।
अच्छा डॉक्टर साहब, Fatty Liver की बहुत कंप्लेंट्स पाई जाती हैं, इससे बचाव कैसे, इससे क्या बचाव कैसे मुमकिन है और Causes भी बता दें।
Fatty Liver के बहुत सारे Causes हो सकते हैं। Fatty Liver के बहुत सारे Causes हो सकते हैं। सबसे ज़्यादा जो आजकल हम लोग खा पी रहे हैं, इस वजह से हर दूसरे आदमी को आप अल्ट्रासाउंड करेंगे तो Fatty Liver निकल आएगा उसका।
हम्म।
लिपिड्स की जो मिकदार है वो खून में जितनी चर्बी आप खा रहे हैं वो सारी liver पे डिपॉजिट होती जाती है, आहिस्ता आहिस्ता इंसुलिन रेजिस्टेंस होने लग जाती है, शुगर हो जाती है। शुगर में भी Fatty Liver हो सकता है और उसके अलावा Hepatitis B और सी में भी Fatty Liver हो सकते हैं। और उसके अलावा भी मतलब कई liver की liver की जितनी भी डिजीज़ हैं, पहले Fatty Liver होगा, फिर फाइब्रोसिस हो जाएगा, फिर जिगर सुकड़ जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो जो आजकल नौजवानों में बहुत ज़्यादा और ख़ास तौर पे जो टीन एज के या कोई थोड़े जो ज़्यादा बर्गर खाते हैं सारा दिन और ज़्यादा मोटे होते जा रहे हैं लोग खा खा के, वो उनमें सब में Fatty Liver है और आहिस्ता आहिस्ता उन्हें शुगर हो जाएगी।
सर फास्ट फूड एक बहुत बड़ी वजह है Fatty Liver की।
फास्ट फूड भी और सारा दिन कमरों में बैठे रहना, फ़ोन चलाते रहना, कोई काम ना करना, फिजिकली बाहर ना निकलना, मतलब आप देख लें कि लोग किस लोगों का क्या lifestyle है, खा लिया, सो लिया, टीवी देख लिया और सारा दिन घर में पड़े रहे।
बस खा लिया और लेट गए, बैठ गए।
पूरी कौम तो सो ही रही है, आराम ही कर रही है और तो इनको कोई काम नहीं करने को।
सही।
सही।
तो उस वजह से ये फिर इसी तरह होगा, बीमारियां बढ़ती चली जाएंगी, सेडेंटरी लाइफस्टाइल्स हैं। मैं कहता हूँ कि चलो अमीर आदमी का ये lifestyle हो तो समझ आती है, गरीब आदमी भी या मिडिल क्लास का क्या काम है कि वो घर में बैठा रहे सारा दिन और कोई काम ना करे। तो उस वजह से इतना एक नुकसान हो रहा है। अभी देखिए डायबिटीज़ पे मुल्क कितना तेज़ी से डायबिटिक्स बढ़ते जा रहे हैं, शुगर निकल रही है लोगों को, हर दूसरा आदमी बीमार हो रहा है, शुगर शुगर हो गई जी। फिर वो एक लाइफ लॉन्ग दवाई खानी है, आहिस्ता आहिस्ता गुर्दे ख़राब हो जाएंगे, उसकी आंखें ख़राब हो जाएंगी, नज़र कमज़ोर हो जाएगी। तो लोगों को अंदर ना एक हमें बच्चों के लेवल पे एक स्कूलों में हमें ये करने की ज़रूरत है कि जिस तरह
Awareness awareness देने
कंपेन्स, अवेयरनेस,
डेंगी के अंदर जो है ना, डेंगी के अंदर आप छोटे बच्चे को पढ़ा रहे हैं ना कि डेंगी बुखार हो जाता है, शाम को बाहर नहीं जाना, फुल बाजू की कमीज़ पहननी है, ऐसे नहीं करना, टी शर्ट नहीं पहननी, ये नहीं करना, निक्कर नहीं पहन के बाहर जाना, तो वो उसके दिमाग में होता है कि यार मुझे डेंगी ना हो जाए।
ज़रूरत है।
बच्चों को आपको कोई अराउंड ट्वेंटी वन के करीब डिजीज़ पढ़ानी पड़ेंगी स्कूलों के निसाब में, कि उसमें एक हमने एक किताब भी बनाई है सेहत तालीम से के नाम से, और वो करिकुलम टेक्स्ट बुक बोर्ड के ई लर्न इनिशिएटिव पे भी पड़ी हुई है गवर्नमेंट के, और वहाँ पे हमने कोई अराउंड थर्टी फाइव के करीब ऐसी कंडीशंस को जॉट डाउन किया है ताकि लोग पढ़ के ना उसमें स्टोरीज़ बनाई हैं कि असलम था, उसके अब्बू सिगरेट पीते थे, आहिस्ता आहिस्ता उनका सांस ख़राब होने लग गया, फिर एक दिन उनको खून की उल्टी आ गई, डॉक्टर ने उनका एक्सरे किया, उन्होंने कहा आपको तो कैंसर हो गया है फेफड़ों का। तो आहिस्ता आहिस्ता असलम रोज़ अपने अब्बू को घर लेके जाता था, एक दिन पता लगा असलम के अब्बू फौत हो गए, उन्होंने उसे उन्हें दफना दिया। मतलब पूरी एक इस तरह की स्टोरी बनाई है कि यार अगर सिगरेट पियोगे तो कैंसर हो जाएगा, तो मर भी जाओगे, एंड ये होगा तुम्हारा।
और एंड ये होगा आपका, एंड ये होगा।
तो शायद छोटे बच्चे के दिमाग में ये खौफ बैठ जाए, क्योंकि बड़े आदमी को आप कहें कि यार पार्लर ना जाना, पेडी क्योर ना कराना, मैनी क्योर ना, वो कहता है पागल है कि नहीं यार की मुझे,
नहीं सर, उसका जवाब ये होता है मौत तो एक दिन आनी है, एंजॉय कर लें ज़िंदगी को।
वो ढीठ हो चुका है, उसके दिमाग को अब आप मॉडिफाई नहीं कर सकते। छोटे बच्चे के दिमाग को आप मॉडिफाई कर सकते हो, उसको जो आप समझाएंगे वो समझ जाएगा।
हम्म।
उसके ब्रेन पे जो चीज़ें शुरू में आप घुसा देंगे वो एंड तक रहेंगी।
यहाँ पे आप देखें, हमारे यहाँ पे मेयो हॉस्पिटल में कई डॉक्टर्स ऐसे हैं, एक बंदा है युगांडा से आया हुआ है, तो उससे मैंने पूछा कि यार आपको युगांडा के कॉन्स्टिट्यूशन का पता है? तो पाकिस्तान में आप किसी बड़े से बड़े आदमी से पूछ लेंगे यार कॉन्स्टिट्यूशन का पता है, तो उसको कुछ पता नहीं है। मगर आप युगांडा वाला वो कहता है जी हमें आठवीं क्लास में कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ाते हैं मुल्क का, ताकि हमें पता हो बेसिक लॉज क्या है, SafeCities Authority क्या है, सिविल कोर्ट क्या है, सेशन कोर्ट क्या है, थाने का क्या काम है। नाइन्टी परसेंट लोगों को तो पता ही नहीं है। आप इवन एक डॉक्टर को पूछ लें कि यार ये पर्चा कराना है, ये किधर जाए, वो कहेगा पता नहीं यार किसी पुलिस स्टेशन हम तो कभी गए नहीं।
बिल्कुल ऐसे है,
तो इसलिए लोगों की जनरल अंडरस्टैंडिंग जो स्टेट का निज़ाम है उसके बारे में बहुत कम है, और इसी तरह उनकी बीमारियों के बारे में अंडरस्टैंडिंग बहुत कम है।
सही।
तो ये Fatty Liver वाली भी चीज़ ऐसी चीज़ है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है लोगों को पता होना, और लोगों के लिए ज़रूरी है कि ऑयल इस्तेमाल जो कर रहे हैं घर में वो वो ऑयल हो जो कि अच्छी किसी ब्रांड का हो, और बिल्कुल खुले तेल और खुले घी तो बिल्कुल इस्तेमाल ना करें, क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता आपकी खून की नालियों में डिपॉजिट होता जाता है ये सारा, और नालियाँ सख्त होती जाती हैं। फिर एक वक्त आता है नाली बंद हो जाती है, हार्ट अटैक हो जाता है, फालिज हो जाता है, Fatty Liver हो जाता है, शुगर हो जाती है। तो जो कुछ हम खा रहे हैं ये सारा कुछ बहुत ज़्यादा उस पर पूरी बॉडी पे असर हो रहा है इसका, और इसीलिए बीमारियां भी बड़ी तेज़ी से बढ़ रही हैं।
और सर ये जिगर की गर्मी का भी हम बहुत सुनते हैं कि कंप्लेन बहुत आती है कि जिगर में गर्मी हो गई, ये क्या है बेसिकली जिगर की गर्मी?
ये बस गर्मी को यही लोग समझते हैं, कुछ लोग गर्मी को ये समझते हैं कि यार रात को बड़ी बदहज़मी रही, खट्टे डकार आ रहे थे, रात को उठा हूँ सांस ख़राब हो गया, बड़े तकलीफ़ होती रही, पेट में दर्द होती रही, गर्मी हो गई बहुत ज़्यादा। वो गर्मी इसलिए हो रही होती है कि वो खाते रोज़ बाज़ार से हैं, और वो खाते जब बाहर से हैं, रेडियो से खा लिया, किसी जगह से खा लिया, जो मसाले इस्तेमाल कर रहे हैं रेडियो पे, जो ऑयल, जो खुला घी इस्तेमाल हो रहा है वो बहुत घटिया है, और वो खा के यही कुछ हो सकता है जिसको वो गर्मी कहते हैं। कुछ लोग शायद कॉफ़ी और टी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं इस मौसम में, आ, मेरा ख्याल है सॉफ्ट ड्रिंक्स और इस तरह की लस्सी, इस तरह की जो होममेड ड्रिंक्स है उनका ज़्यादा इस्तेमाल होना चाहिए। प्लस अगर आप बाहर किसी रेड़ी से कोई चीज़ लेके खा रहे हैं तो प्लीज़ ये ज़रूर देख लें कि रेड़ी पे एक तो उस बंदे के नाखून कटे हैं, उसके पास Hepatitis B C और बाकी जो उसकी एक पांच कंडीशंस हैं जिसका एक सर्टिफिकेट होता है वो उसका लगा हो रेड़ी पे कि ये बंदा इन तमाम चीज़ों से नेगेटिव है, इसको ये बीमारियाँ
जो कि सही है, तो मेरा ख्याल है
<laughs> ये
नहीं हैं।
बहुत मुश्किल है।
तो नाम नामुमकिन बात है सर।
नहीं, ये हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता? पंजाब फूड अथॉरिटी फिर सो रही है, मैं तो ये कहूँगा, वरना ये तो कोई मुश्किल ही नहीं है। देखिए कानून नाफिज करना गरीब आदमी पे बहुत आसान है, अमीर पे बहुत मुश्किल है। अमीर को आप हाथ नहीं डाल सकते, उसकी गाड़ी को आप रोक नहीं सकते, उसका चलान नहीं कर सकते। अमीर की तो रेड़ी आप फौरन पकड़ लेंगे, उसको <laughs> कहेंगे कि यार तूने ये कराना है वरना तेरी रेड़ी उठा लेंगे, वो कहेगा मैं करा लेता हूँ। तो अगर थोड़ा बहुत ये उन लोगों और ये जो अमीर जो गरीब वेंडर्स हैं ना, ये ही मेजर आपकी पॉपुलेशन को केटर कर रहे हैं।
बिल्कुल ऐसे है।
वैसे बड़े रेस्टोरेंट्स के भी हालात ख़राब हैं जो बड़े बड़े, मगर जो लिबर्टी वगैरह में आपने देखे हैं या मुख्तलिफ जगहों पे जो बैठे हैं, देखे उन्होंने डिस्पोजेबल रख ली है, वो नया ग्लास खोल के लगाते हैं, कोशिश करते हैं, क्योंकि अगर अमीर आदमी को गाड़ी वाला पी के बीमार हो गया तो वो पर्चा करा सकता है, उनको डर होता है। तो अगर हम सारे मिलके इन छोटे वेंडर्स को चेक करेंगे और ख़ुद अपने आप को एक समझाएंगे कि यार हमने साफ जगह से खाना है, अपना ग्लास लेना है या घर से ड्रिंक बना के लेके जाना है, तो मेरा ख्याल है कि बहुत बड़ी एक तब्दीली आ सकती है।
सही है, बाहर के जूसेस की निस्बत अगर आप घर पे वही फ्रूट लाएं, जूस बनाए, इकोनॉमिकल भी पड़ेगा आपको, सस्ता पड़ेगा और फ्रेश भी होगा। लेकिन हमारे यहाँ ट्रेंड नहीं है ये।
नहीं, वो लोग बेवकूफ़ हैं, इकोनॉमिक तो पता नहीं देखते हैं, हालांकि पैसे तो सारे बचाना चाहते हैं, मगर मेरा ख्याल है कि फिर भी ये शायद इनकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग चीज़ों के बारे में ना, एक इमोशनल इंटेलिजेंस और सोशल इंटेलिजेंस है मुआशरे में, वो कम होगी लोगों में,
थोड़ा बहुत।
हम्म।
उनको समझ नहीं है कि कौन सी चीज़ कैसे करनी चाहिए।
सही
हालांकि अगर ये सिर्फ फूड का ख्याल कर लेना लोग जो खा रहे हैं, तो अस्पतालों में पचास परसेंट मरीज़ कम हो जाएंगे।
सही
अगर और अगर स्टेट के तीन चार इदारे जैसे पुलिस भी अगर पड़ जाए ना थोड़ा सा फूड के पीछे, पुलिस भी पर्चा दे सकती है इस पर। जो जिस तरह हॉस्पिटल की कैंटीनें जब वो बहुत तंग करते हैं और इस तरह के गंद खिला रहे होते हैं लोगों को, तो हम चौकी वाले को कहते हैं कि यार इसको पकड़ के पर्चा दे दो, तो वो पर्चा दे देते हैं उस पर। तो थोड़ा बहुत अगर PunjabPolice भी जोर लगाए ना, तो ये फूड का निज़ाम काफ़ी बेहतर हो सकता है।
सही।
अच्छा सर, आजकल की जनरेशन का स्लीप पैटर्न बहुत डिस्टर्ब है, तो सर क्या ये भी जिगर को मुतासर करता है?
ये जी Fatty Liver कॉज कर सकता है, पूरा एक आपको एक पूरा आपके lifestyle को डिस्टर्ब करके आपको शुगर का बायस बन सकता है। स्लीप पैटर्न बहुत इंपॉर्टेंट है लोगों के लिए, ज़रूरी है कि अब देखें आप लोग रात तीन तीन बजे तक जाग रहे होते हैं, सुबह ग्यारह ग्यारह बजे तक उठते हैं, फिर उन्होंने क्या ही काम करना है।
ये तो फैशन बन गया है ना जनरेशन का।
हाँ जी, मगर वो अब क्या ही काम करेंगे। आप देखें ना, जो बंदा सुबह उठेगा ही ग्यारह बजे, उसने सुबह की नौकरी आठ बजे क्या कर सकता है, वो कर सकता है वो काम, फिर वो यूं ही पड़ा हुआ है सारा दिन, कुछ वो मुआशरे पे बोझ है, मतलब कोई काम नहीं कर रहा, वो सिर्फ पैरासाइट की तरह बस खाने पे लगा हुआ है कि यार खाओ, कोई बंदा कमा के ले आए घर में तो चलो मैं भी खा लूंगा, या दोपहर को रोटी तो बननी है तो चलो खा लूंगा, रात तक फ़ोन पे लगा रहूंगा और बस उसके बाद फिर सो जाऊंगा।
सही, बिल्कुल। मेरा मेरा तो गुजारा हो जाएगा।
फिर सो जाऊँगा।
तो इसलिए मुआशरे का मुआशरे को बड़ा डैमेज हो रहा है और इससे बीमारियां बढ़ रही हैं, सेडेंटरी lifestyle हो रहा है, obesity हो रही है, लोग बहुत मोटे हो गए हैं, बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा वेट अपना गेन कर रहे हैं। पार्कों में या लोगों को आप देखें वॉक करते हुए लोग बहुत कम आपको नज़र आते हैं, जो कि वाकई किसी एक तो एक तो सबसे पतला पतला रहने का या इन सारी बीमारियों से बचने का तरीका है अपनी फूड इंटेक को कंट्रोल करें। जब तक आप फूड को कम नहीं करेंगे उस वक्त तक ये Fatty Liver, वज़न कम होना ये पॉसिबल नहीं है।
कंट्रोल करें,
प्लस ये कि फिजिकल एक्टिविटी को बढ़ाएं और दो किलोमीटर के रेडियस में अगर आपने घर से कहीं जाना है तो पैदल जाएं, किसी मोटर बाइक पे और किसी गाड़ी पे चढ़ के ना जाएं।
बिल्कुल सही कह रहे हैं।
यानी कि आपको पता है कि यार दो जहाँ पे भी छोटे मोटे काम है सारे वो पैदल करें। अगर पैदल करेंगे तो खुद ही आपको फिजिकल एक्टिविटी बढ़ेगी आपकी और बीमारियों से बचत रहेगी।
बिल्कुल। अच्छा सर, आखिर में हमें ये ज़रूर बताइएगा कि जिगर के बारे में ये कहा जाता है और ये कि वो अगर उसको काट के किसी को डोनेट भी कर दिया जाए जिगर का कोई हिस्सा, तो वो दोबारा से बन जाता है। इसके क्या फंक्शन है? क्योंकि अगर बॉडी के किसी और पार्ट को अगर कहीं से कट लग जाए या काट दिया जाए तो वो उस तरह से दोबारा बन नहीं पाता, तो ये कैसे होता है?
ये रीजनरेट कर जाते हैं बेसिकली liver के अंदर जो सेल्स हैं वो री री ग्रो कर सकते हैं। ये अल्लाह की तरफ से एक इसके अंदर सलाहियत है इस ऑर्गन में कि ये ट्रांसफर डोनेट हो सकता है। और किडनीज भी इस तरह ही हैं, मगर किडनी को काट के डोनेट नहीं कर सकते, एक डोनेट कर सकते हैं, एक रख सकते हैं।
किडनी पूरी की पूरी डोनेट करनी।
हाँ जी, पूरी की पूरी डोनेट होती है। तो liver के अंदर ये रीजनरेट कर सकते हैं, री ग्रो कर सकता है। इसलिए कई दफ़ा liver की जो इंजरीज होती हैं, जैसे किसी के स्टैब वुंड हुआ है उसमें भी आधा liver कट गया, कई दफ़ा फायर आर्म इंजरी होती है उसमें liver आधा काट देते हैं, उसको रिपेयर कर देते हैं liver को, liver फिर ग्रो कर जाता है।
तो ये एक ऐसा ऑर्गन है जिसमें बहुत ज़्यादा सर्वाइवल का एक इसका अपना एक तरीका कार है, ये वापस आ जाता है।
और सर ग्रो
मगर सिर्फ ख़राब तब होता है जब इसे Hepatitis बी और सी के ज़रिए फाइब्रोसिस हो जाए, अंदर तबाह हो जाए ये।
और सर ग्रो भी उतना उस हिसाब से ही करता है जैसे पहले था, नहीं जैसा।
हाँ जी, दोबारा वैसे ही हो जाता है, मगर जब इसके अंदर वायरस कोई घुस जाएगा और इसको तबाह कर देगा तो फिर ये कभी ग्रो नहीं करेगा। फिर लिवर ट्रांसप्लांट पे बात जाती है और मौत, बंदा मर जाता है अल्टीमेटली।
हम्म।
क्योंकि पाकिस्तान में तो कोई ट्रांसप्लांट ऐसा हो भी नहीं लिवर के, और फिर इसके साथ जितनी चीज़ें एसोसिएटेड हैं, क्रॉनिक लिवर डिजीज़ होना, पेट में पानी भर जाना, खून की उल्टी आना, पैर सूज जाना, इतनी खौफनाक एक पिक्चर है। अब तो गोलियां आ गई हैं Hepatitis बी सी के इलाज के लिए, तीन महीने गोलियां खाएं तो बहुत बड़ा चांस है कि आप बिल्कुल ठीक रहें। प्लस लोगों में अवेयरनेस क्रिएट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर आपको कभी कोई ऐसी बीमारी हो जाए तो इसको इग्नोर ना करें, आंखें बंद कर लेने से बीमारियां ख़त्म नहीं हो जाती।
सही।
बिल्कुल। और सर आखिर में कोई पैगाम देना चाहें, जैसे आप फूड के हवाले से बात करें तो ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको रेज़ करने की ज़रूरत है। इन दिनों में हम देखते हैं कि लोगों का रुझान बहुत बढ़ रहा है बाहर से जाके जंक फूड खाना, वो तो खैर साल में हम पूरा साल ही खाते रहते हैं, लेकिन जूसेस वगैरह का बहुत ज़्यादा इंटेक हो गया है। इस हवाले से कोई हमारे नाज़रीन को मैसेज?
देखें जी, मेरी यही रिक्वेस्ट है कि जो आप खा रहे हैं अल्टीमेटली उसी उसी हालत में आप फिर अस्पताल भी आएंगे। इसलिए बेहतर है कि आप वो चीज़ें खाएं जिससे आप सेहतमंद रह सकते हैं और अपनी खुराक को और अपनी बाकी चीज़ों को मॉनिटर कर लें, आपकी आधी परेशानियां कम हो जाएंगी, आपको लॉन्ग टर्म दिल का अटैक नहीं होगा, फालिज नहीं होगा, ब्लड प्रेशर नहीं होगा, शुगर नहीं होगी। अगर आप अपने lifestyle को आज ठीक रखेंगे, इसका मतलब है कि पॉपुलेशन की एवरेज एज भी बढ़ेगी, लोग भी सेहतमंद रहेंगे और एक दूसरे पे बोझ भी नहीं बनेंगे। घर में आप एक मरीज़ भी हों तो पूरे घर को मुसीबत पड़ी होती है कि यार आप क्या करें, यार दवाई खिलानी, ये करना है, वो करना है, फलां करना है। और प्लस अताइयों से बचें, क्योंकि अगर आप छोटे मोटे मोहल्ले के डॉक्टरों को दिखाते रहेंगे और उल्टे सीधे टीके लगाते रहेंगे, कल को फिर जब बीमारियां हो जाती हैं फिर उसके बाद वो गायब हो जाते हैं, वो कहते हैं जी अब आप किसी बड़े अस्पताल चले जाएं।
सही।
बहुत शुक्रिया सर आपका।
Thank you ji.
Thank you so much sir, thank you. नाज़रीन, जिस तरह के सर ने बहुत डिटेल में बताया जिगर के अमराज की बेसिक कॉज क्या है, क्योंकि आप जो खाते हैं सबसे पहले वो आपके जिगर में ही जाता है और वहीं से फिर वो बाकी बॉडी के ऑर्गन्स को जो भी रिक्वायरमेंट होती है उसको पूरा किया जाता है। तो जिगर को महफूज रखना बहुत ज़रूरी है। और ये अफेक्ट कैसे हो रहा है कि छोटी छोटी बातें हैं कि आप कोशिश करें कि ज़्यादा घर का खाना प्रेफर करें, जो चीज़ें आप बनाना चाहते हैं, कुछ अगर कुछ क्रिस्पी चीज़ें भी खाना चाहते हैं तो वो भी आप घर पर बना सकते हैं। घर में जो चीज़ें इस्तेमाल कर रहे हैं वो ऑयल इस्तेमाल करें, घी इस्तेमाल करें, अच्छी क्वालिटी का इस्तेमाल करें। ये छोटी छोटी बातें हैं, अगर इसकी हम केयर करना शुरू कर दें अपने घर के लेवल से, अपने इंडिविजुअल लेवल से, तो हम बहुत बड़े मसाइल से बच सकते हैं। अब लेते हैं छोटा सा ब्रेक, आपने रहना हमारे साथ,
वेलकम बैक नाज़रीन, गुड मॉर्निंग SafeCity में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। और अब हमारा लास्ट और फाइनल सेगमेंट दिलचस्प अजीब, जो कि हम दुनिया भर से खबरें ढूंढ के अपने नाजरीन हाजरीन के लिए लेके आते हैं, जिससे वो मुस्तफ़ीद होते हैं और हमें कमेंट्स भी आप लोगों के आते हैं, हाँ इंजॉय करते हैं, और हमें कमेंट्स भी आप लोगों के आते हैं कि आप इस सेगमेंट को बहुत ही पसंद करते हैं।
इंजॉय करते हैं, बिल्कुल।
तो थैंक यू वेरी मच आपके कमेंट्स का, इस तरह के कमेंट्स करते रहिए। तो आज हमारा पहला जो दिलचस्प अजीब खबर है वो मैं ताहिरा अपने नाजरीन हाजरीन से शेयर करता चलूँ। ताहिरा, आपने दुनिया में बहुत सारे पेंटर्स देखे होंगे, ठीक है, तो आप और आपको और आपको हाँ, और आपको क्या लगता है कि एक पेंटर जो है वो पेंटिंग बनाने के लिए किन चीज़ों का इस्तेमाल करता है?
हाँ बिल्कुल, बहुत सारे डिफरेंट टेक्निक्स यूज़ करते हुए प्यारे खूबसूरत खूबसूरत पेंटिंग्स बनाते हुए। जुबैर, बहुत सारे डिफरेंट वैसे टेक्निक होती है, मुझे कोई ऐसा पेंटिंग का आइडिया नहीं है, मैं करती नहीं हूँ, लेकिन
नॉर्मली अगर दिमाग में आता है कि पेंटर तो ब्रश से पेंटिंग करेगा ना, नॉर्मली पेंटिंग तो ब्रश से करेगा, टेक्निक डिफरेंट हो सकती है, पर हाँ उसके बाद ब्रश होगा, कलर्स होंगे, फिर उसके बाद एक वाइट पेपर होगा जिसमें वो पेंटिंग कर रहा होगा, यही कॉन्सेप्ट आता है ना।
हाँ पेंटिंग तो ब्रश से करेगा, टेक्निक डिफरेंट हो सकती हैं कि कौन सा ऑयल यूज़ करें, क्या वो कलर्स किस तरह के होते हैं, कैसी पेंटिंग होती है। बिल्कुल ऐसी डेफिनेटली, हाँ बिल्कुल।
अगर मैं आपको कहूँ कि एक ऐसा बंदा है जो इंसानी बालों से पेंटिंग करता है,
इंसानी बालों से पेंटिंग करता है, यानी कि बालों को जोड़ जोड़ के एक पेंटिंग ड्रॉ करता है वो।
इंसानी बालों से पेंटिंग करता है, हाँ यस बिल्कुल, बालों को जोड़ के एक पेंटिंग ड्रॉ करता है, स्केच बनाता है।
वाह जबरदस्त।
जी हाँ, ये खबर सुन के मैं भी बड़ा हैरत में पड़ गया, जिस तरह ताहिरा आप पड़ गई। तो ये हमारा जो जनाब हैं मौसूफ़, ये इराक़ के दारुल हुकूमत बगदाद में एक हजाम है। वैसे इनका कारोबार भी जो है वो बार्बर का है, नाई है बेसिकली,
अच्छा, मतलब कि लोग आते हैं कटिंग कराते हैं, उन बालों को ये कलेक्ट करते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट फिर उसका,
कलेक्ट करते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट, क्योंकि बाल बेशुमार जब लोग कटवाते हैं तो एक फ्री ऑफ कॉस्ट चीज़ है, ज़मीन पे पड़े रहते हैं, तो इन्होंने एक मुनफरिद इनके दिमाग में एक सोच आई कि जो बाल वेस्ट होने हैं इन बालों की क्यों ना मैं पेंटिंग करूं।
जबरदस्त, बहुत खूब, ये आइडिया अच्छा है वैसे।
तो ये आइडिया अच्छा है और अपनी नौइयत का एक बड़ा ही डिफरेंट आइडिया है। मैंने ना कभी पहले सुना ना कभी देखा।
इसका मतलब है वैसे जब लोग आते हैं अपनी कटिंग कराने तो अक्सर लोगों को बड़ा दुख होता है कि हमने बाल कटवा दिए, लेकिन यहाँ पे लोग बड़ा खुश होते होंगे कि उनके बाल से इतनी खूबसूरत किस्म की पेंटिंग्स बनती हैं।
पेंटिंग्स बन रही हैं और इनका नाम है हुसैन फाले।
वाह,
ठीक है, हुसैन फाले साहब, आपको एक ये एक बड़ा ही क्रिएटिव आइडिया है जो आपके दिमाग में आया है, तो हम हमें पसंद आया, हम आपको अप्रिशिएट करते हैं।
और हम सबको पसंद आया। बिल्कुल।
ये बगदाद, इराक़ के दारुल हुकूमत बगदाद में एक हिजाम है, ये मैं दोबारा बताता चलूँ। तो ये थी मेरी तरफ से एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग, दिलचस्प और अजीब खबर। तो ताहिरा आप बताएं, आपके पास क्या इंटरेस्टिंग खबर है?
अ, मेरे पास इंटरेस्टिंग खबर है कि जी मैं पढ़ी थी अ, कुछ अ, क्योंकि मुझे घूमने फिरने का बहुत शौक है।
या I know that.
बहुत से लोगों का होता है घूमने फिरने का शौक होता है, तो हम देखते रहते हैं कि जी कौन सा कौन सी प्लेस है जिस पर लोग ज़्यादा जा रहे हैं, कौन सी प्लेस को लोग ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। तो 2024 का जब सर्वे किया गया, अभी लेटेस्ट जो सर्वे किया गया, उसके अकॉर्डिंगली जब मैंने देखा कि कौन सा ऐसा ऐसी जो कौन सी जगह है जहाँ पर टूरिस्ट ज़्यादा आते हैं, यानी कि सियाहती मकाम है सबसे ज़्यादा मुनफरिद और सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला, यानी मकबूल तरीन, तो वो जी थाईलैंड। तो मैंने सोचा कि आज अपने नाजरीन से ये शेयर किया जाए, उनको बताया जाए, क्योंकि मुझे पता है आप लोग बहुत कम पढ़ते हैं। तो मैं आपको बता दी चलूँ कि 2024 की जो भी लेटेस्ट सर्वे है उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली थाईलैंड है वो दुनिया का मकबूल तरीन सियाहती मकाम।
अच्छा, 2024 2024 के सर्वे के मुताबिक, मतलब 2024 चल रहा है ना, 2024 चल रहा है।
आपको अभी अभी के सर्वे सर्वेस तो होते रहते हैं ना, बिल्कुल। तो आप मुझे बताएं, आपको पता था पहले ये, है ना?
नहीं, मेरे इल्म में नहीं था बिल्कुल।
और और अच्छा, एक और मज़े की बात कि थाईलैंड के मानी है आज़ाद लोगों के रहने की जगह।
इस मुल्क का तारीखी नाम सयाम था।
सयाम।
सयाम था और इसका मतलब ये है आज़ाद लोगों के रहने की जगह और ये मुल्क तारीख में कभी भी किसी और कौम का ग़ुलाम नहीं बना।
वेरी इंटरेस्टिंग।
यानी कि कभी भी वो किसी दूसरी कौम के, किसी दूसरे लोगों के अंडर नहीं था, वो शुरू से ही आज़ाद है। और इसका मतलब ही ये है कि आज़ाद लोगों की जगह और बहुत ज़्यादा टूरिस्ट वहाँ आते हैं और बहुत ही खूबसूरत प्लेस है, वो वहाँ वहाँ जाते हैं, इंजॉय करते हैं। बैंकॉक चूँकि उसका दारुल हुकूमत है, वहाँ भी आप देखते हैं कि टूरिस्ट की एक बड़ी तादाद मौजूद है। सो अगर आप देखना चाह ढूंढ रहे थे आजकल और जाना चाह रहे थे गर्मी में कहीं इंजॉय करने के लिए और किसी ऐसी प्लेस की तलाश में थे कि जो जहाँ जो वाकई बहुत ज़्यादा फैसिनेट करती हो लोगों को, तो अभी लेटेस्ट लोगों के सर्वे के अकॉर्डिंगली जो लोग पसंद कर रहे हैं वो थाईलैंड को कर रहे हैं।
हम्म।
तो किस बात की देर है, फौरी तौर पर टिकट कराइए और इन्जॉय कीजिए अगर आप कर सकते हैं। और अगर वाकई इस चीज़ के इंतज़ार में थे, हमारे कहने पे नहीं जाएँ, खुद गूगल करें, चेक करें और गूगल पर तो आपको पता है हर चीज़ का हर चीज़ का जवाब मौजूद होता है। तो जाके सर्च करें, देखें और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कब कब की फ़्लाइट आपकी बुक हो गई और कब आप जो है वो उड़ान भर रहे हैं और थाईलैंड जा रहे हैं। तो ये था जी हमारा आज का शो। उम्मीद करते हैं कि आपने हमारे साथ बहुत इंजॉय किया होगा, आपको बहुत मुफीद मालूमात भी मिली होंगी। डॉक्टर साहब ने बहुत सी डिटेल में आपको बीमारियों के हवाले से बताया, उस पर ज़रूर अमल कीजिएगा। मुझे कमेंट करना मत भूलिएगा। और मेरा ट्विटर अकाउंट है हमारा P S C A safe cities और फेसबुक का अकाउंट है पंजाब SafeCity. तो।
इसके साथ साथ आप मुझे और ताहिरा को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए। Take care of yourself. अल्लाह हाफ़िज़।